साहरन पुर्गी थाना देवबंद पुलिसवा एश्टीअफ फिर लिकाई मेरट की संयूग टीम को बली काम्य भी मिली है पुलिसवा एश्टीअफ के संयूग टीम दुवारा नशात अशकरों के विरूस बली कारवाई की गई है टीम ने तीन सातीर नशात अश्करों को गिराफतार किया है जिनके कबजे से दो किलो 22 ग्राम इसमेग जिसकी कीमत लगवा 35 लाख रुपे एक एंटर अशोक ली लेंड 3150 रुपे नगदवा तीन मुबाइल फून बरामत किये पुलिस पुष्टाज में आरोपियों ने बताया कि वो बरेली से लाकर इसमेग साहरनपुर में बेचने का काम कर रहे थे ब्योर रिपोर्ट टीवी बन भारत देखे कर राद स्टीएफ यूनिट मेरड और सायनपुर पुलिस ने संयुक द्रूप से ऑपरेशन करते हुए तीन लोगों को भारी मातरा में मादक पदार्थ के साथ गिरफ्तार किया है जैसा कि आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश शाषन और माननी मुख्यमंत्री जी के आदेशा नुसार पुरे उत्तर प्रदेश में मादक पदार्थोक और इसकी तसकरी करने वालों के खिलाफ बहुत बड़े स्तर पर कारवाई चल रही है और इसी कारवाई के कम में कल तीन व्यक्तियों के पास से लगभग दो किलो पाईस ग्राम स्मैक बरामत हुई है जिसकी मार्केट वैल्यू लगभग पचास लाग क्या सपास है और ऐसा पुष्टाच में ऐसा सामने आया है कि ये बरेली से ड्रक्स लेके यहां सहारनपुर में पेडलर्स को सप्लाई करने के लिए आ रहे थे इस मामले में अभियोग पंजी करत करके NDPS8 की संगर धराओं में इनको कराजार की जा रहा है इसमें से एक व्यक्ति जो है जो चलकाने का रहने वाला है वो पेडलर इसमें और लोगों का नाम सामने आ रहा है वह उसमें उनकी बिगरबतारी की जाएगी पचास लाख लगबग रुपे कीमत है इसके